एवरीथिंग Shyam में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। चलिए आज हम पाठ्य योजना बनाना सिखाएंगे, जो किस तरह से पाठ्य योजना बनाया जाता है। अगर आप b.ed कर रहे हैं तो आपको पाठ्य योजना बनाना ही पड़ेगा, ठीक है दोस्तों। तो चलिए हम देखते हैं किस तरह से पाठ्य योजना बनाया जाता है। ये एसएसटी का है, यानी social science का पाठ्य योजना है, ठीक है दोस्तों। सबसे पहले यहाँ लिख देंगे पाठ्य योजना क्रम लिख देंगे। आप जो भी पाठ्य योजना बना रहे हैं, जितना क्रम का, तीन चार पाँच छः, जैसे यहाँ देखिए तेरह लिखा है, ये तेरहवां है। इसके बाद देखिए यहाँ नीचे जो लिखा है दिनांक, यहाँ क्या करेंगे तो यहाँ दिनांक लिख देंगे। जिस डेट में आप बना रहे हैं उस डेट का यहाँ दिनांक दे देंगे। इसके बाद विद्यालय का नाम, जिस विद्यालय में आपको भेजा गया है पढ़ने के लिए, Lession plan बना, Lession plan करने के लिए, उस विद्यालय का यहाँ नाम लिखेंगे। यहाँ अपना नाम, नाम लिखेंगे, छात्राध्यापक का नाम जो है यहाँ अपना नाम लिखेंगे, ठीक है दोस्तों। इसके बाद अगला कोई अगला देख लीजिए, अगला यहाँ जो है विषय, विषय हो गया सामाजिक विज्ञान, ठीक है। इसके बाद यहाँ देखिए दाएं साइड में जो दिया हुआ है, यहाँ कक्षा कौन सी कक्षा का बना रहे हैं, जैसे यहाँ एट हो गया तो एट कक्षा के लिए बना रहे हैं। यहाँ चक्र हो गया, कौन सा चक्र का बना रहे हैं, दूसरा तीसरा जो भी चक्र है यहाँ देना है, और अवधि में पैंतालीस मिनट देना है, ठीक है। इसके बाद अगला देख लीजिए, यहाँ जो आप सब्जेक्ट का बना जो रहे हैं, यहाँ विषय जो हो गया सामाजिक विज्ञान का आप बना रहे हैं तो सामाजिक विज्ञान लिखेंगे। यहाँ उप विषय हो गया नागरिक शास्त्र, सामाजिक विज्ञान में आता जो है उसके अंतर्गत नागरिक शास्त्र आ जाता है। प्रक्रम में लिखेंगे नागरिक शास्त्र में आप किस चीज़ का बना रहे हैं तो भारतीय संविधान का बना रहे हैं। इसके बाद देखिए इसका Lession plan बनाने का कुछ उद्देश्य होता है, तो उद्देश्य यहाँ लिखेंगे सामान्य उद्देश्य। क्या है Lession plan बनाने का उद्देश्य, तो, तो पहला लिखेंगे छात्रों में नागरिक शास्त्र के प्रति रुचि जागृत करना, ये हो गया आपका पहला उद्देश्य। दूसरा उद्देश्य हो गया छात्रों की मानसिक व तार्किक शक्ति का विकास करना, ये भी उद्देश्य हो गया Lession plan बनाने का। तीसरा जो हो गया छात्रों को नागरिक शास्त्र से संबंधित तत्वों को अवगत कराना, ये हो गया तीसरा उद्देश्य। और भी तीन से ज़्यादा भी लिख सकते हैं, लेकिन तीन अच्छा है, तीन माना जाता है, जो तीन चार आप लिख सकते हैं। इसके बाद देखिए विशिष्ट उद्देश्य, विशिष्ट उद्देश्य में आप क्या लिखेंगे, छात्रों को इस बात से अवगत कराना कि भारतीय संविधान के मुख्य उद्देश्य क्या है, इस बात को आपको अवगत कराना है। दूसरा जो विशिष्ट उद्देश्य हो गया, छात्र भारतीय संविधान के बारे में दिए गए ज्ञान का बोध करा सकेंगे तथा उनका प्रत्यास्मरण कर सकेंगे, तो ये हो गया दूसरा उद्देश्य विशिष्ट उद्देश्य में। तीसरा हो गया छात्रों में भारतीय संविधान को समझने की कुशलता का विकास करना, ये हो गया आपका तीसरा उद्देश्य हो गया, ठीक है। सामान्य उद्देश्य हो गया, विशिष्ट उद्देश्य। इसके बाद लिखा जाता है शिक्षण विधि। आप किस विधि से बच्चों को पढ़ा रहे हैं, तो शिक्षण विधि में लिखेंगे व्याख्यान विधि, प्रश्नोत्तरी विधि, बहुत सारा विधि होता है, लेकिन इस दोनों विधि को अच्छा माना जाता है। तो Lession plan बनाएंगे तो आप अधिकतर इसी विधि का नाम लिखेंगे। इसके बाद है सहायक सामग्री। सहायक सामग्री में क्या सब होगा, आपको चौक डस्टर मिल जाएगा, रोलर बोर्ड मिल जाएगा, संबंधित मॉडल मिल जाएगा, चार्ट, ये सब मिल जाएगा आपको।
पढ़ाने वक्त में। इसके बाद अगला देखिए पूर्व ज्ञान। पूर्व ज्ञान क्या होगा, तो छात्र भारतीय संविधान के बारे में सामान्य जानकारी रखते हैं, कुछ तो जानकारी रखते होंगे बच्चा, सामान्य जानकारी। इसके बाद अगला लिखेंगे इस तरह से प्रस्तावना लिखेंगे। प्रस्तावना में क्या लिखेंगे, इस तरह से आप डाटा बना लेंगे खाका, उसमें लिखेंगे क्या, तो देखिए सबसे पहले क्रम संख्या, इस तरह से छात्र अध्यापक क्रिया, छात्र क्रिया, ठीक है। छात्र अध्यापक क्रिया क्या करेंगे, छात्रों से कुछ प्रश्न पूछेंगे। कहें जैसे पहला हो गया इसमें, स्वतंत्रता से पहले भारत, स्वतंत्रता से पहले भारत देश पर किसका शासन था, तो बच्चा बताएगा जो अंग्रेज का शासन था। इसके बाद है अंग्रेजी शासन से भारत को कब स्वतंत्रता मिली है, तो 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। तीसरा क्वेश्चन, स्वतंत्रता के बाद भारत गणराज्य कब बना है, तो 26 जनवरी 1950 को। और चौथा हो गया 26 जनवरी सन 1950 को भारतीय भारत में कौन सा कानूनी महाग्रंथ अस्तित्व में आया, तो ये कहेगा भारतीय संविधान। इसके बाद अगला क्वेश्चन करेंगे, भारतीय संविधान के विषय में आप क्या जानते हैं। यहाँ क्या हो जाएगा, बच्चा को समस्या हो जाएगा, तो यहीं से आप क्या करेंगे, हम पढ़ाना शुरू करेंगे। तो, तो आगे लिखना है उद्देश्य कथन। उद्देश्य कथन में क्या लिखना, आज हम भारतीय संविधान के बारे में अध्ययन करेंगे, ठीक है। ये हो गया उद्देश्य कथन। इसके बाद आपको लिखना, यहाँ से आपको पढ़ाना है जो बच्चों को, यहाँ लिखेंगे प्रस्तुतिकरण। प्रस्तुतिकरण में क्या लिखा जाता है, शिक्षण बिंदु में अभी हम बच्चों को पढ़ाएंगे जो भारतीय संविधान का संक्षिप्त परिचय के बारे में। तो यहाँ फिर इस तरह से खाका बना लेंगे आप, ठीक है। यहाँ छात्र अध्यापक क्रिया, छात्र क्रिया और श्यामपट्ट कार्य। तो यहाँ इसमें जो आप पढ़ाने जा रहे हैं, तो यहाँ देखिए बच्चा का जहाँ से समस्या हो गया वहाँ से आगे आपको पढ़ाना है। यहाँ देखिए संविधान उन संक्षिप्त नियमों को कहते हैं जो सरकार के स्वरूप तथा सरकार के प्रति नागरिकों के अधिकारों तथा कर्तव्यों का निर्धारण करता है। हमारे देश के भारतीय संविधान लिखित है, इसे 308 लोगों की एक संविधान सभा में बताया है। इसमें सभी जाति धर्म के लोग थे, ठीक है। इस तरह से आपको बताना है। फिर आगे बताना है संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, प्रसाद थे। संविधान बनाने में महान विधिवेत्ता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का योगदान भी महत्वपूर्ण है। 26 जनवरी 1950 को यह नया संविधान लागू किया गया है, ठीक है। इस तरह से बच्चा को आप बता देंगे। बच्चा क्या करेगा, इसको ध्यानपूर्वक सुनता रहेंगे। यहाँ लिख देंगे जो बच्चा ध्यानपूर्वक सुन रहे हैं, ठीक है। इसके बाद यहाँ साइड में जो है ये देखिए श्यामपट्ट कार्य में लिखेंगे 308 लोगों की संविधान सभा ने बनाया है इसको, संविधान को, ठीक है, ये लिख देंगे। इसके बाद आगे लिखेंगे अध्यक्ष जो थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, अस्थायी अध्यक्ष। इसके बाद यहाँ जो श्यामपट्ट पर कार्य में लिख देंगे 26 जनवरी 1950 को संविधान लागू हुआ है। इसके बाद महान विधिवेत्ता कौन थे, तो भीमराव अंबेडकर। ये सब कुछ जो है डिफिकल्ट टर्म वो लिख देंगे, ठीक है। इस तरह से बता दिए। अब क्या करेंगे, तो बच्चे से प्रश्न करेंगे। प्रश्न करेंगे कितने लोगों की सभा ने भारतीय संविधान बनाया है, तो बच्चा बताएंगे 308, अभी तो बताए हैं जस्ट। इसके बाद दूसरा प्रश्न करेंगे भारतीय संविधान कब लागू किया गया, तो 26 जनवरी 1950। इसके बाद संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे, तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। इस तरह से फिर आगे आप क्या करेंगे, आगे पढ़ाने की कोशिश करेंगे भारतीय संविधान की विशेषता के बारे में। संविधान की संविधान की विशालता विश्व में सबसे बड़ा लिखित संविधान है, तीन सौ पंचानवे धाराएँ हैं तथा नौ अनुसूचियां हैं। दो वर्ष ग्यारह महीना अठारह दिन इसको बनाने में लगा था। इस तरह से लिख देंगे। फिर दूसरा पॉइंट लिखेंगे, पूर्ण रूप से स्वतंत्र राज्य भारत आंतरिक और बाह्य दोनों मामले में स्वतंत्र है। तीसरा पॉइंट यहाँ बताएंगे, मूल अधिकारों की घोषणा नागरिकों को सात मूल अधिकार मिले हैं। और चौथा है, धर्म निरपेक्ष राज्यों की स्थापना, सभी धर्मों को बराबर अधिकार दिया गया है, ठीक है। पांचवा बताएंगे, अन्य विशेषताएं में लोकतंत्रात्मक राज्य, संविधान का संघात्मक स्वरूप, संसदीय शासन प्रणाली, संविधान में मौलिक एक रूपता आदि, ये सब बताएंगे। और जिस तरह से बच्चा क्या करेंगे, फिर इसको ध्यानपूर्वक सुनेंगे और यहाँ जो है श्यामपट्ट कार्य में कुछ कुछ डिफिकल्ट वर्ड लिख देंगे, इस तरह से आप लिख देंगे। इसके बाद फिर बच्चे से प्रश्न करेंगे, जो भारतीय संविधान में कितनी धाराएं व अनुसूची है, तो बच्चा बताएंगे जो तीन सौ पंचानवे धाराएं तथा अनुसूचियां हैं। इसके बाद भारतीय संविधान को बनाने में कितना समय लगा है, तो दो वर्ष ग्यारह महीना अठारह दिन लगा है। इस तरह से बता पूछ बताएंगे बच्चा। इसके बाद है प्रश्न तीसरा करेंगे, भारतीय संविधान में नागरिकों को कितने मूल अधिकार दिए गए हैं, तो सात मूल अधिकार दिए गए हैं। इस तरह से फिर आगे बताएंगे बच्चों को नागरिकों के मूल अधिकार के बारे में बताएंगे। प्रजातंत्र शासन में नागरिक के उच्च विकास हेतु स्वतंत्र कितना आवश्यक है। भारतीय संविधान द्वारा नागरिकों को सत सत मौलिक अधिकार प्रदान किए गए हैं, सात मौलिक अधिकार प्रदान किए गए हैं नागरिकों को। तो इसको क्या करेंगे, छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे और Shyam पट पर कुछ कुछ डिफिकल्ट वर्ड लिख देंगे, ठीक है। पहला इसमें कौन सा मौलिक अधिकार है, तो समता का अधिकार है। जाति, धर्म, लिंग तथा जन्म स्थान के आधार पर कोई भेदभाव नहीं करता है। नदी, तालाब, होटल, नौकरी पाने में सभी को समान अधिकार है, ये जो पहला हो गया। दूसरा जो है स्वतंत्रता का अधिकार है, भ्रमण करने, संघ बनाने, शांति से सभा करने, भारत में कहीं भी निवास करने, लेखन, भाषण करने की स्वतंत्रता है, ये दूसरा हो गया। तीसरा जो है शोषण से रक्षा का अधिकार जो है। चौथा है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, पांचवा संपत्ति का अधिकार, छठा होगा न्याय पाने का अधिकार, सातवां होगा संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार है, ठीक है। इस तरह से आप लिख देंगे। फिर बच्चे से प्रश्न करेंगे, समानता के अधिकार में सभी को कौन सा अधिकार होगा, तो यह है सरकारी नौकरी पाने का अधिकार। फिर दूसरा क्वेश्चन करेंगे, शांति से सभा करने का अधिकार किस अधिकार में आता है, तो ये जो बताएंगे स्वतंत्रता के अधिकार में आते हैं। तीसरा प्रश्न करेंगे, प्रत्येक नागरिक का मौलिक कर्तव्य क्या है, तो यहाँ क्या हो गया, बच्चा की समस्या हो जाएगा। फिर आगे बताएंगे मौलिक कर्तव्य क्या होता है, तो यहाँ फिर लिख देंगे मौलिक कर्तव्य क्या होता है, बच्चों को बताएंगे। जनता को अपने कर्तव्यों के प्रति जागरूक बनाने के लिए सन उन्नीस सौ छिहत्तर में संविधान संशोधन करके नागरिकों को दस मूल कर्तव्यों का समावेश किया गया है, जिसमें कुछ मुख्य कर्तव्य निम्नलिखित हैं, ठीक है। फिर क्या करेंगे, ये बच्चा इसको ध्यानपूर्वक सुनेंगे और यहाँ क्या करेंगे, Shyam पट में कुछ डिफिकल्ट वर्ड लिख देंगे, ठीक है। यहाँ पहला जो है, प्रत्येक नागरिक संविधान का पालन करे और उनके आदर्शों, संस्थाओं, राष्ट्रध्वज तथा राष्ट्रगान का आदर करे, ठीक है। दूसरा जो है, भारत की संप्रभुता, एकता तथा अखंडता की रक्षा करे तथा उसे अक्षुण्ण रखे, देश की रक्षा करे तथा राष्ट्र राष्ट्रीय संकट के समय में आह्वान किए जाने पर राष्ट्र की सेवा करे।
इसके बाद अगला सामाजिक सार्वजनिक संपत्ति सुरक्षित रखे और हिंसा से दूर रहे, ये है, ठीक है। तो इस तरह से आप बच्चा को बता दिए। इसके बाद क्या करेंगे, मूल्यांकन प्रश्न करेंगे बच्चे से, नागरिकों के लिए कितने मूल कर्तव्यों का समावेश किया गया है, कुछ कुछ लास्ट में आप क्वेश्चन पूछेंगे, तो ये सब लिखना है मूल्यांकन प्रश्न में। दूसरा, सार्वजनिक संपत्ति की सुरक्षा करना किसका अधिकार है। तीसरा जो है, राष्ट्रीय संकट के समय हमें क्या करना चाहिए, तो ये जो अभी पढ़ाए हैं ये सब मूल्यांकन प्रश्न में लिखेंगे। इसके बाद बच्चों को गृह कार्य करेंगे, रिक्त स्थानों की पूर्ति करने के लिए यहाँ गृह कार्य में कुछ दे देंगे। संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे, भारतीय संविधान में कब लागू हुआ है, भारतीय संविधान में कितनी धाराएं व कितनी अनुसूचियां हैं, भारतीय संविधान को बनाने में कितने वर्ष, कितने महीना और कितने दिन लगे हैं, और भारतीय संविधान पर एक निबंध लिखिए। तो ये सब हो गया गृह कार्य। बच्चा इसको क्या करेंगे, घर से लिख कर लाएंगे। इसके बाद नीचे लिखना है पर्यवेक्षक का टिप्पणी लिखना है। आपका टीचर जो इसमें आप कहीं गलती किए होंगे या मिस्टेक कर गए होंगे या कोई टर्म आपका छूट गया होगा, तो यहाँ क्या करेंगे, आपका जो Lession plan चेक करेंगे वो टीचर यहाँ लिख देंगे, ठीक है। यहाँ क्या होगा, पर्यवेक्षक का हस्ताक्षर हो गया, यहाँ आपका हस्ताक्षर हो जाएगा, छात्राध्यापक का। इस तरह से आप Lession plan बना सकते हैं, ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।